हेलो दोस्तों, मैं Ashish kumar अपने YouTube channel Bihar GK tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग हाल ही में परिवर्तित निजी बैंकों एवं वित्तीय संस्थाओं के प्रमुखों को ट्रिक से याद करने की कोशिश करेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel Bihar GK tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रश्न है, इंडस इंड बैंक के सीएफओ किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका उत्तर है गोविंद्र जैन को। इसे कैसे आप लोग याद करेंगे? तो इसमें आप लोग याद रखेंगे इंडस इंड अर्थात इंडिया का इंड तब हो जाएगा जब यहाँ के लोग गोविंद का नाम लेना बंद कर देंगे। इंडस का एंड कब होगा? जब यहाँ के जन जो है गोविंद का नाम लेना बंद कर देंगे, उसी दिन इंडिया का अंत हो जाएगा। तो इसे आपको याद आ जाएगा कि इंडस इंड बैंक के सीएफओ हैं गोविंद जैन। अब नेक्स्ट है आईसीआईसीआई बैंक के प्रमुख कौन है? तो आईसीआईसीआई बैंक के प्रमुख संदीप बख्शी हैं। इसे कैसे याद करेंगे? तो इसे याद रखेंगे आईसीआईसीआई, जब इसको हम लोग ध्यान से पढ़ेंगे तो दिखेगा आई मतलब मैं, सी मतलब यहाँ देखा, मैंने देखा, मैंने देखा, मैंने क्या देखा? तो संदीप जो है अपना बक्सा कहाँ छुपा है, छुपाए है, उसे देखा। तो इसे याद रहेगा क्या देखा? तो बक्सा देखा, तो, तो जिससे आपको याद आ जाएगा आईसीआईसीआई बैंक के प्रमुख कौन है? तो संदीप बख्शी। अब नेक्स्ट है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं वी वैद्यनाथन। इसे कैसे याद रखेंगे? तो आईडी फर्स्ट में आपको दिखाना पड़ेगा ये किसको बोला जा रहा, तो वैद्य को, क्योंकि आजकल जो है वैद्य जो है नकली अर्थात भेष बदले हुए भी होते, अर्थात झोला छाप होते, जिस कारण से सरकार ने यह घोषणा कर दी कि आईडी जो है सबसे पहले आप लोग वैद्य के पास जाने से पहले उनका फर्स्ट में आईडी ही देखे। तो इससे आपको याद आ जाएगा कि आईडी फर्स्ट में किसका देखेंगे, तो वैद्य का। तो जिससे आपको याद रहेगा आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के प्रमुख हैं वी वैद्यनाथन। अब आइए चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न है, जम्मू एवं कश्मीर बैंक के सीईओ किसे बनाया गया? तो बलदेव प्रकाश को। जम्मू एवं कश्मीर बैंक को के सीईओ बलदेव प्रकाश को बनाया गया। इसे कैसे याद रखेंगे? तो आप लोग जानते हैं कि जम्मू एवं कश्मीर में क्या हुआ, तो बलपूर्वक जो है 370 को हटा दिया गया। तो इससे आपको याद रहेगा कि जम्मू एवं कश्मीर बैंक में बलपूर्वक से याद रहेगा बलदेव प्रकाश, बलपूर्वक हटा दिया गया और देव का वहां स्थापना की गई। तो जम्मू एवं कश्मीर बैंक के सीईओ हैं बलदेव प्रकाश। अब नेक्स्ट है नाबार्ड के अध्यक्ष कौन है? तो नाबार्ड के अध्यक्ष हैं गोविंद राजुलू चिंतला। इसे कैसे याद रखेंगे? तो नाबार्ड को तोड़ेंगे नो बर्ड, जब अगर सॉरी नो बर्ड, जब किसी व्यक्ति को बर्ड दिखना बंद हो जाए तो क्या होगा? चिंता हो जाएगी कि आखिर ये बर्ड कहाँ चले गए। तो ठीक है, तो इससे आपको याद आ जाएगा नाबार्ड के अध्यक्ष गोविंद राजुलू चिंतला। अब नेक्स्ट है अध्यक्ष भारतीय बैंक संघ के। अब क्या है इसके अध्यक्ष है ए के गोयला। तो आप लोग जानते हैं कि जो भारत का जो बैंक है अब वह जो है निजीकरण होने जा रहा है। तो अब जो है क्या वो गोयल अर्थात गया, ठीक है, अब जल्द ही भारतीय बैंक गया क्योंकि इसका निजीकरण होते होने जा रहा है। अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट है डेवलपमेंट क्रेडिट बैंक। इसके अध्यक्ष हैं मुरली एम नटराजन। इसे कैसे याद रखेंगे? तो क्रेडिट कार्ड का डेवलपमेंट क्यों किया जा रहा? क्योंकि अब तक में जो है क्या हो रहा कि इसे आसानी से मुड़ लिया जाता है, मुड़ लिया मतलब ठग लिया जाता है, जिस कारण से अब जो है क्रेडिट कार्ड को और डेवलपमेंट किया जा रहा ताकि आप जो है आसानी से नहीं मुड़ाएं अर्थात ठगाएं। तो इसे आपको याद आ जाएगा कि डेवलपमेंट क्रेडिट क्यों किया गया? क्योंकि आप लोगों को आसानी से मुड़ लिया जाता था, तो इसे आपको याद रहेगा। डेवलपमेंट क्रेडिट बैंक के अध्यक्ष मुरली एम नटराजन हैं। तो ये जो आज हम लोगों ने याद किया वे सभी हाल ही के दिनों में बदलाए गए अध्यक्ष या फिर सीईओ हैं। तो अब आई चल, तो ये था आज के video का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारा यह video पसंद आया हो। यदि आप चाहते हैं किसी और topic पर करंट अर्थात ट्रिक के साथ video बनाया जाए तो आप लोग मैसेज ज़रूर करें और साथ ही लाइक और शेयर का बटन ज़रूर दबाएं। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।